हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा exercise 13.1 का क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं क्या है। स्टेटमेंट रीड करेंगे एक बार। A toy is in the form of a cone of radius 3.5 centimetre. हमें क्या गिवन है, एक खिलौना है हमारे पास जो कि कोन की शेप में है और जिसका रेडियस जो है वो क्या है, 3.5 सेंटीमीटर गिवन है। Mounted on a hemisphere of the same radius. 3.5 centimetre radius के ही हेमिस्फेयर के ऊपर क्या है वो कोन बना हुआ है। The total height of the toy is 15.5 centimetre. Height of the toy जो दे रखी है वो क्या है, 15.5 है। Find the total surface area of the toy. हमें क्या फाइंड आउट करना है, total surface area of the toy find out करना है। ठीक है, अब यहाँ पे चलते हैं बेटा। सबसे पहले हमने पिछला क्वेश्चन जो किया था क्वेश्चन नंबर 2, उसमें हेमिस्फेयर के ऊपर सिलेंडर था, इसमें क्या दे दिया, बस हमें कोन दे दिया। तो यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं रेडियस कितना गिवन है कोन का। ये जो रेडियस गिवन है ये कितना गिवन है, 3.5। मीन्स हेमिस्फेयर का भी रेडियस जो है वो क्या है हमारा 3.5 सेंटीमीटर। नेक्स्ट चलते हैं, total height of the toy given है हमें 15.5 सेंटीमीटर। मीन्स ऊपर से टॉप से लेके यहाँ तक बॉटम तक जो हाइट गिवन है बेटा वो कितनी गिवन है, 5.5 सेंटीमीटर। I hope यहाँ पे आपको कोई डाउट नहीं होगा। अब बेटा यहाँ पे देखेंगे जो रेडियस है वो 3.5 है, तो इसकी जो वेसल है हमारा हेमिस्फेयर, इसकी हाइट भी कितनी होगी हमारी, 3.5। ठीक है, अब हमें कोन की हाइट चाहिए, कोन की हाइट कैसे निकलेगी हमारी, टोटल हाइट है हमारी 15.5, इसमें से 3.5 अगर मैं सब्ट्रैक्ट कर दूं तो हमारे पास हाइट ऑफ the cone आ जाएगी। तो सबसे पहले जो चीज़ गिवन है वो राइट डाउन कर लेते हैं। Radius of the cone given है, रेडियस ऑफ कोन कितना है हमारे पास 3.5 सेंटीमीटर। ठीक है, तो रेडियस ऑफ हेमिस्फेयर भी क्या हो जाएगा, रेडियस ऑफ हेमिस्फेयर वो भी कितना हो जाएगा बेटा 3.5 सेंटीमीटर। अब बेटा बात करते हैं total height of the toy. Total height of toy कितनी है हमारे पास, 15.5 सेंटीमीटर। और अब हाइट ऑफ the cone चाहिए हमें, हाइट ऑफ the cone क्या हो जाएगी, हाइट ऑफ कोन किसके इक्वल होगी, 15.5 माइनस क्या कर देंगे, रेडियस ऑफ the hemisphere 3.5। अब 15.5 में से 3.5 गया तो कितना आ गया बेटा हमारे पास, 12 सेंटीमीटर। I hope ये चीज़ क्लियर है। मीन्स इसका रेडियस आ गया 3.5, हाइट जो आ गई वो क्या आ गई, 12।
यहाँ पे आपको कोई डाउट नहीं होगा बेटा। अब इसकी हेल्प से हम क्या करेंगे, देखो हमें टोटल सरफेस एरिया निकालना है, तो हमें क्या चाहिए, कोन जहाँ पे भी आ जाए ना हमें स्लांट हाइट जरूर निकालनी पड़ेगी। ये क्या होती है हमारी एल, स्लांट हाइट। ये क्या होती है हमारी एच, ये है हमारा क्या है रेडियस, ठीक है। हाइट जो है वो क्या है 12 है, रेडियस जो है 3.5 है, और ये क्या है हमारी स्लांट हाइट मतलब टेढ़ी हाइट। और ये एंगल होता है 90 डिग्री। तो यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर सकते हैं हम। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा, स्लांट हाइट निकालने के लिए क्या करते हैं हम, स्लांट हाइट हमेशा ऐसे ही निकलेगी, L square is equal to किसके होता है बेटा, H square plus R square के, और एल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, under root H square plus R square. अगर आपने वीडियो फर्स्ट नहीं देखी है इस चैप्टर की तो वो एक बार क्लियर कीजिए, वहां पे आपको सब कुछ अच्छे से डिस्क्रिप्शन में मैंने डिस्क्राइब कर रखा है, वहां पे सभी स्लांट हाइट क्या है, हाइट क्या है, रेडियस क्या है, कैसे फाइंड आउट करते हैं, वहां से एक बार अच्छे से वीडियो क्लियर कर लीजिए। फॉर्मूलाज में आप कहीं पे भी मार नहीं खाएंगे। तो एल की वैल्यू चाहिए हमें, एल इज इक्वल टू क्या हो गया बेटा, अंडर रूट एच क्या है हाइट 12, 12 का स्क्वायर क्या करे, क्या हो जाएगा, ऐसे लिख दें 12 का स्क्वायर, आर क्या है हमारा 3.5 का स्क्वायर। इसको सोल्व करते हैं, एल इज इक्वल टू क्या आ गया अंडर रूट 12 का स्क्वायर क्या हो गया बेटा 144 प्लस 3.5 का अगर हम स्क्वायर करते हैं तो क्या आ जाएगा 12.25। तो एल इज इक्वल टू आ गया अंडर रूट, इनको ऐड करेंगे हमारे पास वैल्यू आ गई 156.25 और इसका अगर रूट निकालते हैं तो हम क्या हो जाएगा 12.5 सेंटीमीटर। तो स्लांट हाइट आ गया हमारे पास, एल आ गया 12.5 सेंटीमीटर। अब हमें बात करनी है बेटा total surface area of the toy. क्या निकालना है हमें, total surface area of the toy. Total surface area of a toy किसके इक्वल होगा देखेंगे। हमारे पास एक तो कोन है और एक है हमारे पास हेमिस्फेयर, ठीक है। तो इसका टोटल सरफेस एरिया कैसे निकलेगा, हेमिस्फेयर के टोटल सरफेस एरिया में हम किसका एरिया जोड़ देंगे, कोन का एरिया। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, total surface area of cone plus में total surface area of hemisphere, इस तरीके से लिख देंगे। अब बेटा हमें क्या चाहिए, फॉर्मूले पता होने चाहिए। Total surface area of cone का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर एल प्लस में total surface area of hemisphere क्या होता है, two pi r square. Values put करेंगे, बिल्कुल इजीली क्वेश्चन कर सकते हैं हम। यहाँ से कॉमन देख लेते हैं, पाई आर यहाँ भी है यहाँ भी है, तो कॉमन निकाल लेंगे पाई आर, अंदर क्या बच गया L plus twice of R, ठीक है। पाई की वैल्यू क्या है twenty two by seven, radius जो था हमारा क्या था 3.5, तो उसको क्या लिख देंगे 3.5 को अगर पॉइंट हटाते हैं तो अपॉन में क्या आ जाएगा 10, इंटू में एल प्लस टू आर है, एल क्या है हमारे पास लेंथ जो है वो कितनी है हमारी 12.5। एल की वैल्यू अभी फाइंड आउट की है हमने, कितनी आई है बेटा 12.5, प्लस में ट्वाइस ऑफ आर, आर क्या है हमारा टू इंटू थ्री पॉइंट फाइव। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव जा, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा, टू वन जा टू, टू इलेवन जा, तो इलेवन बाहर आ गया, अंदर क्या बच गया 12.5 प्लस में 3.5 को डबल करेंगे तो कितना हो गया 7। तो यहाँ पे वैल्यू जो आ जाएगी वो क्या आ गई बेटा 11 मल्टीप्लाई 12.5 और 7 कितना हो गया 19.5। इनकी मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो आंसर जो आएगा वो क्या आ जाएगा 214.5 centimetre square. This is the total surface area of our toy. I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इसमें कहीं पे भी डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट करना ना भूलें। अदरवाइज इस चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स रिलेटिव के साथ और अपने क्लासमेट्स के साथ जरूर जरूर शेयर करें बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 की स्टेटमेंट रीड करते हैं बेटा, क्या है स्टेटमेंट देखते हैं। सबसे पहले एक cubical block of side 7 centimetre, एक क्यूब है हमारे पास, ब्लॉक है, एक बक्सा सा डिब्बा है 7 सेंटीमीटर जिसकी साइड गिवन है हमें, is surrounded by a hemisphere, और उसके ऊपर जो है एक हेमिस्फेयर रखा हुआ है, ठीक है, उल्टा रखा हुआ है। What is the greatest diameter of the hemisphere can have, हमें क्या फाइंड आउट करना है कि वो डायमीटर जो है हेमिस्फेयर का वो मैक्सिमम कितना हो सकता है। Find the surface area of the toy, और टॉय का हमें क्या करना है, हेमिस्फेयर का और surface area of the toy हमें क्या करना है, फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले देखते हैं बेटा, हमारे पास एक क्यूबिकल ब्लॉक है जो मैंने ग्रीन कलर से ड्रॉ किया है, उसके ऊपर क्या कर लिया हमने, हेमिस्फेयर पुट कर दिया, ठीक है, एक साइड से दूसरी एज तक। तो बेटा इसकी साइड अगर हमारे पास कितनी है, 7 सेंटीमीटर है, ठीक है, तो 7 सेंटीमीटर अगर साइड है तो हमारा डायमीटर भी जो मैक्सिमम हो सकता है वो कितना हो सकता है हमारा हेमिस्फेयर का, 7 सेंटीमीटर। तो एक पार्ट तो हमने क्लियर कर लिया। दूसरा क्या निकालना है हमें, डायमीटर तो हमारा फाइंड आउट हो गया, दूसरा निकालना है surface area of the toy. जो भी ये हमारा टॉय फॉर्म हुआ है क्यूबिकल बॉक्स के ऊपर हेमिस्फेयर रख के, उसका सरफेस एरिया हमें फाइंड आउट करना है। चलिए देखते हैं कैसे फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं साइड ऑफ द बॉक्स कितनी गिवन है। साइड ऑफ बॉक्स वो गिवन है हमें क्या है, 7 सेंटीमीटर। तो डायमीटर ऑफ द हेमिस्फेयर क्या हो जाएगा, डायमीटर जो होगा, डायमीटर ऑफ हेमिस्फेयर वो भी कितना हो जाएगा बेटा, 7 सेंटीमीटर पॉसिबल है, ठीक है, क्योंकि इससे बाहर तो आ नहीं सकता। अब बेटा डायमीटर सेमी, अ, 7 सेंटीमीटर है तो रेडियस ऑफ द हेमिस्फेयर क्या हो जाएगा हमारा, रेडियस ऑफ hemisphere कैसे निकालते हैं? रेडियस डायमीटर का हाफ होता है तो सेवन बाई टू सेंटीमीटर। ये चीज़ आ गई हमारे पास। अब बात करते हैं बेटा surface area of the solid, जो भी हमारा टॉय बना है इसका सरफेस एरिया फाइंड आउट करना है। तो सरफेस एरिया ऑफ टॉय किसके इक्वल होगा, ध्यान से देखेंगे। सबसे पहले क्या है बेटा, हम surface area of the cube निकाल लेंगे, ठीक है, वो लिख लेते हैं इसमें surface area of, surface area of cube, उसमें प्लस क्या करेंगे बेटा, curved surface area of hemisphere, hemisphere का curved surface area, curved surface area of hemisphere, ठीक है। अब बेटा यहाँ पे ध्यान दो, जो भी हमारा हेमिस्फेयर का बेस होगा वो ऊपर वाली एज जो है हमारी उसको क्या कर लेगा, कवर अप कर लेगा, ठीक है, मोस्टली क्या कर लेगा, कवर अप कर लेगा। तो एरिया ऑफ द बेस क्या करेंगे हम, इसमें से सारे में से क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर लेंगे, ठीक है। I hope ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गई है। अब जैसे मान लिया हमारे पास ये पेज है, ठीक है, जो मैं यहाँ पे पेज दिखा रहा हूँ, अगर मान लिया इसके ऊपर मैंने ये इस तरीके से कोई चीज़ रख दी, ये मैंने यहाँ पे क्या रख दी, इसके ऊपर कोई भी चीज़ रख दी यहाँ पे इसको सर्कुलर फॉर्म में, तो बेटा यहाँ पे हमें कितना एरिया शो हो रहा है, इसका एरिया जो भी है कर्व्ड सरफेस एरिया, इस जो भी चीज़ हमने रखी है ये, और इसका एरिया जो हमारा पेज है, और माइनस क्या कर देंगे जो इसके नीचे का एरिया है, क्योंकि ये चीज़ तो क्या कर रहा है, इस पेज को कवर अप कर रहा है, तो इसको क्या कर देंगे हम, सबट्रैक्ट कर लेंगे। तो हेमिस्फेयर के नीचे वाले एरिया को क्या कर लेते हैं हम, माइनस, तो माइनस क्या कर देंगे, area of base of hemisphere, hemisphere. I hope ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी, क्योंकि हेमिस्फेयर ने क्यूब वाले हिस्से को, ऊपर वाले हिस्से को ढका हुआ है, तो उसको दो बार काउंट नहीं करेंगे, इसके बेस को क्या कर लेंगे हम, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो बेटा यहाँ पे फॉर्मूला लिखते हैं। सबसे पहले सरफेस एरिया ऑफ क्यूब का फॉर्मूला क्या होता है, सिक्स इंटू एल स्क्वेयर, मतलब सिक्स इंटू साइड का square plus curved surface area of hemisphere क्या होता है हमारा, two pi r square, minus क्या करना है, इसका बेस, बेस कैसा होता है हमारा हेमिस्फेयर का, सर्कुलर होता है, और सर्कल का एरिया क्या होता है बेटा, पाई आर स्क्वेयर, उसको क्या कर देंगे, घटा देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। वैल्यू पुट कर लेते हैं, सिक्स इंटू एल स्क्वेयर है, साइड कितनी है सेवन, तो सिक्स इंटू सेवन का square plus two pi r square minus pi r square कितना हो गया हमारा, पाई आर स्क्वेयर, ये किसके इक्वल हो जाएगा, पाई आर स्क्वेयर. यहाँ पे लिख देते हैं सीधा pi r square, next step में कर लेते हैं।
कितनी वैल्यू आ गई हमारे पास, सिक्स इंटू सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन प्लस पाई की वैल्यू क्या है twenty two by seven, radius कितना है बेटा सेवन बाई टू, तो seven by two into seven by two, seven से सेवन कैंसिल, टू इलेवन जा, तो वैल्यू जो आ गई वो क्या आ गई, सिक्स की और फोर्टी नाइन की मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आ गया टू नाइन्टी फोर प्लस में इलेवन और सेवन क्या हो गया हमारा सेवेंटी सेवन बाई टू। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आ गई टू नाइन्टी फोर प्लस में सेवेंटी सेवन को टू से डिवाइड किया तो आ गया थर्टी एट पॉइंट फाइव, ऐड किया बेटा तो कितना आ गया three thirty two point five centimetre square. This is the surface area of our toy. I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। एक बार मैं थोड़ा सा दोबारा बता देता हूँ जो चीज़ मैंने यहाँ पे की थी सरफेस एरिया फाइंड आउट करने में। एक बार तो बेटा सरफेस एरिया ऑफ क्यूब का फॉर्मूला लिख लेंगे हम, सिक्स एल स्क्वायर, ठीक है। कर्व सरफेस एरिया की बात की है तो इसका हेमिस्फेयर का क्या होगा हमारा टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद जो बेस है बेटा, बेस जो है हमारा हेमिस्फेयर का वो किसके ऊपर रखा हुआ है, हमारे क्यूब के ऊपर रखा हुआ है। तो ऊपर वाले एरिया कितना हमारा कवर अप है, इसका नीचे से सर्कुलर पार्ट, उसको क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, क्योंकि वो दो बार एरिया काउंट होगा, क्योंकि वहां पे तो हमें कुछ कवर करने की जरूरत है ही नहीं। तो यहाँ पे पाई आर स्क्वायर को क्या कर देंगे, क्योंकि बेस ऑफ द हेमिस्फीयर क्या होता है, सर्कल, तो पाई आर स्क्वायर सब्ट्रैक्ट कर दिया, वैल्यू पुट करेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें, अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर करें, अच्छा सा कमेंट करें। Thank you students for your love and support. Thanks.